वेलकम दोस्तों, एक और फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Tech JCC पे। आज मैं आपके लिए एक और नई वीडियो। आज हम बात करेंगे JavaScript में if else if else else if के बारे में, ठीक है। तो चलो प्रोग्राम को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने एक सिंपल सा प्रोग्राम ले रखा है जे वाला, ठीक है। जी हमने क्या ले रखा है, सिंपल सा प्रोग्राम ले रखा है। तो हम JavaScript स्टार्ट कर देंगे इस टैग के साथ, इस टैग के साथ क्लोज कर देंगे, ठीक है। तो जो हमने दो वेरिएबल ले ले, एक, एक एक्स वेरिएबल ले ले, एक वाई वेरिएबल ले ले। एक्स में हमने स्टोर कर दी 80 वैल्यू, वाई भी हमने वैल्यू स्टोर कर दी 60, ठीक है। तो जी हमने एक कंपैरिजन ऑपरेटर लगाया, ठीक है, जिसको कंपैरिजन ऑपरेटर बोलेंगे हम इसको, जे ग्रेटर देन है, जो एक्स है वो ग्रेटर देन है जहाँ पे चेक कर रहा है, वह क्या चेक कर रहा है, तो एक्स इज, तो ठीक है, तो जहाँ पे चेक कर रहा है कि एक्स जो हमारा है वो ग्रेटर देन है, इसको सेव करता हूँ, हाँ, कि एक्स जो हमारा है वो ग्रेटर देन है वाई से। एक्स में कितनी वैल्यू, 80 वैल्यू, वाई में कितनी है 60, वो ग्रेटर देन है, यस कंडीशन ट्रू, ठीक है। कंट्रोल हमारा बॉडी में आ जाएगा, जो भी बॉडी में होगा, जो बॉडी, इसको क्या बोलते हैं, बॉडी, जो ब्रैकेट्स डाली हुई है ना मैं जे वाली, इसको हम क्या बोलते हैं, बॉडी बोलते हैं। जे वाली जो ब्रैकेट्स है ना, जे वाली और जे वाली, इसको क्या बोलते हैं, बॉडी। कि कंट्रोल बॉडी में तभी आएगा जे अगर कंडीशन ट्रू होएगी, अगर कंडीशन फॉल्स होएगी तो कंट्रोल कभी भी हमारा बॉडी में, इस बॉडी में नहीं आएगा, ठीक है। तो अभी कंडीशन ट्रू हो रही है, एक्स 80 है यस, और वाई में कितनी है 60, ठीक है। जो 80 होते हैं वो ग्रेटर देन होते हैं वाई से, 80 बड़े होते हैं 60 से, 60 से बड़े होते हैं, यस कंडीशन ट्रू हुआ, कंडीशन ट्रू हुआ, हमारा कंट्रोल बॉडी में आ जाएगा, उसमें जो भी मैसेज होगा आपकी स्क्रीन पे प्रिंट हो जाएगा, जो भी हमने लिखा होगा, ठीक है, जो भी हमने एक्शन परफॉर्म करवाया होगा वो हो जाएगा, ठीक है। देखते हैं इसका आ रहा है कि नहीं, तो देखो एक्स is big आ रहा है, ठीक है। अगर हम कंडीशन फॉल्स कर देते हैं, जहां ऐसे ही हम क्या करते हैं, कंडीशन को फॉल्स कर देते हैं, ठीक है। तो इसको मैंने किया सेव, तो अभी इसको रीलोड करता हूँ, ठीक है, तो अभी कुछ नहीं आ रहा, ठीक है। तो हमने ये कंडीशन फॉल्स कैसी हुई, एक्स में कितनी वैल्यू है, 80 वैल्यू है, वाई में 60। जो एक्स की 80 है वो लेस देन होते हैं 60 से, जो 80 होते हैं छोटे होते हैं 60 से, जो 80 वैल्यूज़ वो लेस देन होती है 60 से नहीं, वो तो बड़ी होती है, इसका कि कंडीशन फॉल्स है, तो मेरा हमारा कंट्रोल बॉडी में नहीं जाएगा, तो हमारा कंट्रोल बॉडी में नहीं जाएगा, कंट्रोल बाहर आ जाएगा, इस बॉडी में एंटर नहीं होगा। अगर कंडीशन ट्रू होती तभी कंट्रोल बॉडी में जाएगा, ठीक है। अगर अभी अभी हमारा क्या हो गया, कंडीशन फॉल्स हो गई। अगर हमें चाहिए कि अगर कंडीशन फॉल्स हो रही है तो हमें क्या करना चाहिए, हमें कुछ ना कुछ मैसेज चाहिए प्रिंट करने के लिए। फिर हम क्या लाएंगे, फिर हम साथ जहाँ पे लिखेंगे एल्स, क्या लिखेंगे हम, एल्स लिखेंगे। तो जहाँ पे लिखेंगे इसको हम कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, ठीक है, कंट्रोल सी, तो अभी इसको जहाँ पे पेस्ट करते हैं, तो अभी इसको सेव करते हैं, जहाँ लिखते हैं बाई is big, ठीक है, बाई is big, ठीक है। तो बाई is big हमने इसको सेव किया, तो इसको किया सेव, अब इसको रीलोड करते हैं, ठीक है, बाई is big आ रहा है, ठीक है। अगर जब if else कैसे चलेगा, अगर जे वाली कंडीशन ट्रू होएगी ना तो कंट्रोल हमारा इफ की बॉडी में जाएगा, अगर इफ वाली कंडीशन ट्रू होएगी तो कंट्रोल हमारा कहाँ जाएगा, इस बॉडी में जाएगा। अगर इफ वाली कंडीशन फॉल्स होती है, अगर इफ वाली कंडीशन फॉल्स होती है तो कंट्रोल हमारा कहाँ जाएगा, एल्स पे जाएगा, ठीक है। अगर इफ वाली जे वाली कंडीशन फॉल्स होती है तो कंट्रोल हमारा कहाँ पे जाएगा, एल्स पे जाएगा। अगर इफ वाली कंडीशन ट्रू होती है तो कंट्रोल हमारा इफ की बॉडी में जाएगा, अगर इफ वाली कंडीशन फॉल्स होती है तो कंट्रोल हमारा एल्स पे जाएगा। अभी हमारा कंट्रोल कहाँ जा रहा है, अभी हमारा कंट्रोल एल्स पे जा रहा है, ठीक है जी, else Y by is big, ठीक है। तो अगर हम, हम कंडीशन ट्रू कर देते हैं, फिर से हम कंडीशन को ट्रू कर देते हैं, ठीक है। तो मैंने इसको किया सेव, तो किया सेव, अभी इसको करते हैं रीलोड, ठीक है, एक्स is big आ गया, ठीक है, एक्स is big आ गया, क्योंकि कंडीशन हमारी ट्रू आएगी, मतलब दोनों में एक ही कंडीशन चलेगी। अगर या तो इफ वाली चलेगी या एल्स वाली। अगर इफ वाली कंडीशन ट्रू होती है तो कंट्रोल इफ की बॉडी में जाएगा, अगर फॉल्स होती है तो एल्स वाली बॉडी के बॉडी में चला जाएगा, ठीक है। एल्स पे कोई भी अभी कंडीशन नहीं दी, ठीक है। तो अगर हम क्या देते हैं, तो अगर दोनों में इक्वल वैल्यू दे देते हैं, ठीक है, अगर हम दोनों में इक्वल वैल्यू दे देते हैं, फिर देखते हैं कुछ हो रहा है कि नहीं। तो अभी देखते हैं, ठीक है, बाईस भी देखो प्रोग्राम तो हमारा गलत हो गया, अब तो दोनों वैल्यूज इक्वल है, 80 जो ग्रेटर देन होता है 80 से, नहीं कंडीशन फॉल्स, बाईस भी लिख दिया। अगर ऐसी कंडीशन हो जाए जहाँ पे हमें तीन कंडीशन चाहिए, इस, इस if else में तो हमने क्या क्या चाहिए थी, तीन कंडीशन चाहिए थी, ठीक है, सॉरी दो कंडीशन चाहिए थी। अगर हमें तीन कंडीशन चाहिए तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए एक इफ और लगाना पड़ेगा हमें, ठीक है जी, देखो, ठीक है, जहाँ पे लगाना पड़ेगा y ग्रेटर देन एक्स, ठीक है। तो उसके बाद जहाँ पे हम एक एल्स और लगाएंगे, तो अभी इसके साथ एक एल्स और लगाएंगे हम, तो ठीक, तो आज जहाँ पे लगाएंगे x, x and y, x and y is equal, is equal, ठीक है। तो अभी इसको करते हैं सेव, अभी इसको किया मैंने सेव इसको, अभी इसको रीलोड करता हूँ, ठीक है? अभी इसको किया रीलोड तो ये देखो x and y is equal देखो कैसे चला कंट्रोल हमारा प्रोग्राम कैसे एग्जीक्यूट हुआ रन हुआ, देखते हैं। हमने x में वैल्यू दे दी 80 y में दे दी 80 ठीक है? जो 80 होते हैं वो ग्रेटर देन होते हैं 80 से x में भी 80 है y में। जो 80 होते हैं वो ग्रेटर देन होते हैं 80 से, नहीं कंडीशन फॉल्स नीचे आ गया else पे। और ऐसे else के साथ फिर हमने एक इफ़ लगा ली। ऐसे आप जितने मर्जी else के साथ इफ़ लगा सकते हो, कोई चक्कर नहीं है उसका, ठीक है, कर सकते हो। इससे वाई में भी 80 है, एक्स में भी 80 है, ठीक है। 80 जो होता है वो ग्रेटर देन होता है 80 से, नहीं, ये भी कंडीशन फॉल्स है, नीचे आ गया कि जो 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 एक्स की वैल्यू वो भी वाई से बड़ी नहीं है और वाई की वैल्यू भी एक्स से बड़ी नहीं है। एक्स की वैल्यू वाई से बड़ी नहीं है और वाई की वैल्यू वो भी एक्स से वैल्यू नहीं बड़ी है। इस वजह से दोनों वैल्यूज़ क्या है, इक्वल है। इस वजह से हमने जे वाला आंसर हमारी स्क्रीन पे आ जाएगा, हमारे ब्राउजर पे शो हो जाएगा x and y is equal, ठीक है। इस तरह से हमने क्या इफ़ पहले इफ़ किया, फिर if else किया, फिर if else if किया, ठीक है। तो हमारी स्क्रीन पे मैसेज क्या आ गया कि दोनों वैल्यूज़ इक्वल्स हैं, ठीक है। तो ये हमारा if else का था। अगर डबल टू थ्री स्कूल से आपने इसको स्टडी करना है तो आपको वहाँ पे कंपैरिजन ऑपरेटर के साथ आपको if else मिल जाएंगे, ठीक है। तो उसके साथ आप कर सकते हो। ये देखो if if else, ठीक है, कंडीशंस, ठीक। आप ज़रूरी नहीं हमने एक मैसेज ही प्रिंट करना है, आप कुछ भी कर सकते हो, कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म करा सकते हो, कोई अर्थमेटिकल, कोई लॉजिकल, जो भी आपको, जो भी आपको रिक्वायरमेंट हो प्रोजेक्ट में, आप वो एक्शन परफॉर्म कर सकते हो, ठीक है। तो ये हमारा एक सिंपल सा प्रोग्राम था, एक सिंपल सा प्रोग्राम था कि जिसमें हमने if else को देखा। तो इसमें आपको कोई भी दिक्कत हो प्लीज़ कमेंट करके बता सकते हो। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो। Thanks for watching.